हाई गाईस आपका एक पर फिर से स्वागत है हमारे चैनल अमेज ग्यान में और आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा यह जो आपका क्लास टेंड मैट्स का पेपर आने वाला है इसमें आप पास कैसे हो सकते हैं अगर आप एक ऐसे बच्चे हैं जिसने आप तक बुग उठा कर भी नहीं देखी है अगर आप भी इस वीडियो को पुरा end तक देखेंगे तो आप भी जरूर पास हो जाएंगे तो इसलिए इस वीडियो को पुरा end तक देखिये और इसने पहले अगर आपने आप तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो नीचे ग्राइड गलर का बटन होगा सब्सक्राइब का उस पे क्लिक कर दीजिए और बेल आइकन पे क्लिक कर दीजिए न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए सो लेट स्टार्ट सबसे पहला पॉइंट है राइट फॉर्मुले अपनी NCRT बुग लें और उसके अंदर जितने भी फॉर्मुले हैं उनको एक पेज पर लिखें और उनको अच्छे से याद कर लें और उन्हें ध्यान से देखें कि कौन सा फॉर्मुला किस तरह से किस कोशन में लगाना है क्योंकि गाइस अगर आप जब एक्जाम में कोई भी कोशन अटैम्ट करते हैं अगर आपको वो कोशन आता नहीं है और अगर आप उसका एक फॉर्मुला ही लिख के छोड़ देंगे तो आपको उसके भी एक माक्स मिलते हैं तो इसलिए सारे फॉर्मुले आपको अच्छे से पता होना चीए कि कहां लगने और कौन से कोशन में लगने इसलिए फॉर्मुले इसकी प्रैक्टिस जरूर कीजिए दूसरा point है marking scheme हमेशा एक marking scheme ले और उसमें देखें कि कौन सा question कैसे करा गया है और किस step के कितने marks मिले हैं और question को उसी तरह से attempt करें marking scheme बहुत ज़ाद important होती है क्योंकि teachers भी उसी में से देखके check करते हैं आपका exam paper so इसलिए marking scheme से इस तरह की practice जरूर कीजिए इसलिए मैंने आपको एक marking scheme का PDF दे रखा है जिसकी link आपको description में आप वहाँ से download कर लीजिए third point है focus point सबसे ज़ादा आपको focus करना है formula और उस question के right answer पर ध्यान रखें आपका formula हमेशा सही होना चाहिए क्योंकि formula के आपको marks मिलते हैं तो आप उस formula को अगर लिख दे जो answer आरा last का solution वो भी आप बिल्कुल सही लिख दे तो आपको full marks भी मिल सकते हैं उस question के सो इसलिए formula और उसके right answer पर जरूर ध्यान दे fourth point है presentation टॉपर की ये quality आप अपने अंदर हमेशा रखें कि आपको सबसे ज़ादा focus presentation पर करना है good presentation से आपको extra marks मिल सकते हैं और उसके लिए आपको दो point जानना जरूर ही है first point है solution खतम करने के बाद दो line का gap जरूर सोड़ें इससे आपका paper हमेशा neat and clean लगता है इसलिए दो line का gap जरूर छोड़े solution खतम होने के बाद और ऐसा करने से आपका solution teacher को एकदम clear दिखाई देगा second point है rough work हमेशा rough work के लिए उस seat जो आपको मिलती है उसका end page यूज़ कीज़े कभी भी rough work solution के side में एक line कीज़ के मत कीज़े उससे आपके marks deduct भी हो सकते है इसलिए जो seat आपको मिलती है उसका end का paper यूज़ कीज़े और उसके उपर लिख दीज़े rough work और वहाँ पर आप जितना भी rough work के आप उसी page पर कीज़े fifth point है do not give blank paper कभी भी teacher को blank paper मत दीज़े जितना आता है जो आता है लिखिए और हो सके तो सारे question attempt कीज़े क्योंकि आप अगर सारे question attempt करते हैं तो teacher कैसे न कैसे आपको marks देगा और आप पास तो जरूर हो जाएंगे तो गाईस अगर आपके वीडियो पसंद आएए तो please इससे like कीज़ेगा हमारे चैनल Amaze ग्यान को subscribe करके bell icon पे दबा दीजिए हमारी हर नए वीडियो की notifications पाने के लिए और इस वीडियो को share कीचे अपने सारे friends के साथ और अगर आपको कोई भी query है तो आप हमें नीचे comment करके पूछ सकते हैं हम मिलते हैं ऐसे कीज़ेग वीडियो में and finally thanks for watching